पाकिस्तान इन्ना लिल्ला है वाइनले राजोन कुछी देर पहले एक कॉलीग हमारी चैनल फाइव की रिपोर्टर सदफ नईम साहिबा जो है उनका इंतकाल हो गया आप तस्वीर भी उनकी शाद देख रहे हैं उस्क्रीन पे वो कवर कर रही थी लॉंग मार्च और सादो की में कंटेनर से गिरी है और गिर के शी वस क्रश्ट टू डेथ और जो लॉंग मार्च है वो पोस्पोन हो गया कल सुबह तक बताया जाता है कि अमरांग खाना आए उन्होंने देखा बच्ची को जो जिसका इंतकाल हुआ है तो उनके खानदान वालों को हमाई तरफ से बहुत कंटॉलिंस और खुदा उनके दरजाद बुलंद करे वेरी वेरी ट्राजिक डेथ आपविसली तो नाजरीन अपने हमारे आज गैस हैं सलीम बुखारी साब चीफ एडिटर डिजिटल डिरेक्टर हैं डिजिटल मीडिया सिटी नियूज नेटवर्क के अपना प्रोग्राम भी करते हैं इनीज नो इंट्रडक्शन बहुत चुक्रिया सलीम बुखारी साब हमारे साथ आसमा शराजी साहब आएं नियूज आंकर होस्ट हैं फैसला आपका आज नियूज में होती हैं और हबीब अकरम साथ नाजरीन जर्नलिस्ट अनलिस्ट होस्ट हैं अपना प्रोग्राम में शुरू करेंगे सुनो टीवी पे शायद बहाँ डिरेक्टर या प्रेजिडेंट हैं अबर्ज जो आई ये भी कुछी दिर पहले हैं एक यंग खातून जिसने अपने केरियर शुरू किया है जिए जनलिस्ट और वो इतने डिफिकल्ट इसाइम्मेंट के ओपर थी आपको बता है लूंग मार्च को देखर करने के लिए किन مشकलात का सामना करना करना पड़ता है हम तो देख चुके हैं लोगों से सुन भी चुके हैं इसलिए बड़ी हिम्मत वली खातून थी वो और जितनी ट्रैजिक उनकी डेथ है उसके ओपर जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है और उनके घर के लिए जो उनके वरसें हैं उनके साथ भी हम दर्दी का इसार करते ह भी खासतों थे और अपने गूर्प की तरफ से भी मैं घुर्प की नमाइदगी करते हूए तमाम अपने साथिOS की तरफ से उनकी इस अंदौन जो वफात हुई है उसके ओपर अल्वत दूा करते हैं कि भुcare घर वाले जो हैं उनको वो सबरद अता करसे ताके वो हिम्मत पैदा करके ये सिद्मा बरदाश्ट कर से जी आमीन आसमा आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे जी नसीम बहुती बहुती अफ्सोस की खबर है अभी तो जिस पहले ही मेरे तक पहुची और यकीन माने हैं कि ऐसे जिसे कलेजर मुझ को आता है कि एक यंग लगकी जो के स्टर्गलिंग जनरेस्ट और वो चारी थी के खात्राप का इंटर्व्यू हो जाए जारे हरे हरे का फ खुई है अभी तो जाहरे हैं बहुत ही अफ्सोस की बात है अलपाज कम है ताद्मी पूरिये बेशक खबीब सब आपका पेगाम और पिर चलते हैं जी बहुत ही अफ्सोसनाग वाका है और बिलख्सूस एक नौजवान जर्नलिस्ट एक अपकमिंग जर्नलिस्ट का इस तरह जाब हाक हो जाना ये हादसा तो अपनी जगाह है लेकिन इसकी अंदोहनाकी कम नहीं होती हादसा कह के इसे अपने अपने जवारे रहमत में जगा दे और उनके वालदेन को और उनके अजीज़ों कारिद को सुकूम बखशे अच्छा आसमा आपसे जरा शुरू करते हैं ये जो लॉंग मार्च हो रहा है जो अब हलात अभी तक बने हुए है तो तीसरा दिन है आपका क्या ख्याल है क्या लॉंग मार्च में पबलिक की जो सपोर्ट मतवक्य थी पी टी आई की लीडर्शिप को वो आई है जो आप देख रही है टीवी पे उसकी बेसिस पे क्या नज़र आ रहा है आपको और जो रिपोर्ट्स में रहे हैं भी बहुत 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 शुक्रिया नसीम दिकु नहीं है इसमें तो कोई दोराएं नहीं है मस्दलना हमारी दुक्वात यह थीं कि बहुत बड़ा क्राउट और एक अच्छा साइजबल क्राउड लिबर्टी में माफखान साफ ने कठा भी किया और लोग उतके साथ भी उस रख मौचूद थे लेकिन उसके बाद जिरु आ इससे बहुत ज्यादा तुखवात थी कि लोग बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में आ जाएंगे और इम्राथ खान साथ इस प्रेशर विल्ड़ाप कर पाएंगे तो वो प्रेशर अभी तच बिल्ड़ा से नहीं हो पाया कि जिसकी लीट मैसूस करें इस्टैबिश्में में हो सकता है कि बड़ा जल्सा हो जाए लेकिन तुखवात की यहीं कि बड़ी तादाद में जब लोग आएंगे कप्लो में आएंगे एक मतलब बहुत ज्यादा प्रेशर होगा इस्टैबिश्मेंट पे और नहीं नजर आ रहा था इदारों के उपर भी हुकूमत के उपर काल भी एक observation आपकी थी के numbers इतने important नहीं हैं बट आपने खुद ही कह दिया कि जो numbers हैं वो इस हवाले से important है आसमा के जितने ज्यादा numbers होंगे उतना it will translate into pressure in Islamabad and Pindy अच्छा बुखारी साब आप फर्माइएगा कि जो numbers जो है they are important because negotiation में directly numbers का impact होगा translating into pressure in Islamabad and Pindy तो क्या आपको लग रहा है कि numbers उतने हैं जितने मतوقع थे या is it too early to think of that? ये शेख रिशीद ने कहा ये असद उमर ने कहा ये शा महमुद कुरेशी ने का जिसने मर्जी ना आप अच्छा अबी वरकरिम साब बताईएगा आपके क्या आपका ख्याल है कि वो मतوقع turn out है लोगों का जो या उससे कोई कम है या ज्यादा है? नसीम मेरा खालिया है कि अभी हमें turn out का अंदाजा इस तरह नहीं करना चाहिए क्योंकि जो turn out है वो मेटर करेगा जब वो इसलामबाद में पहुंचेगा और उसके साथ जो मार्च की जो हिकमत है वो भी कुछ दिल्चस्प सी है कि आप इसमें ये देख रही है कि लहौर से चला तो आजादी चौक पर रुक गया फिर अगले दिन शादरा से चला तो मुरीद के रुक गया यानि वो जो 65 किलो मेटर का सफर है लहौर से गुज्रावाला वो भी अभी complete नहीं हो रहा तो इसका मतलब यह है कि खुद पाकिस्तान तहरी के इंसाफ अभी numbers पे तवज्य हो जाएं और किसी एक मौके पे और इस अफ़ जो इमरान खान की जो पार्टी है वो जासे गियर डप है तो numbers इकठे कठे करना किसी एक given point पे शायद उनके लिए बहुत ज़्यादा मसला नहीं होगा लेकिन वो अभी numbers पे उस तरह तवज्यों नहीं जे रहे हैं सिर्फ movement से अपनी खेल रहे हैं और message दे रहे हैं कि मैं आ रहा हूँ आने से पहले पहले अगर मामला तैय हो जाएं तो यहां पे कुछ रहायतें भी हो सकती हैं लेकिन अगर इसलामबाद में number बहुत ज़्यादा स्वेल हो गया तो फिर वहाँ पे शायद इमरान खान के बस में भी नह बस इतने नहीं matter करते हैं ज्यादा यह है कि इमरान खान की presence है उससे लोग मोबिलाइज होंगे और मोटिवेट होंगे मेरे क्याल में number matter करेंगे जब बिंदी में आते हैं यह बात दुरुस्त है अबीब अकरम साब की लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि बिल्कुल ही matter करते हैं क्योंकि प्रेशर जो है वो आप इसी पर बिल्ड अप करते हैं कि कितने लोग हैं और वो आपकी आवाज से आवाज मिला रहे हैं वो आपका कौन सा narrative लेके चल रहे हैं लिबर्टी में कुछ इदारों के नाम उन्होंने लिए और उसके बाद पिर समझा यहीं जा रहा था कि वो पूरा अपना जो जी टी रोट का उनका लांग मार्च है उसके अंदर वही नाम बार बार लेते रहेंगे उसी तरह की बात करते रहेंगे लेकिन आपने देखा कि कल रात को वो अचानक चले गए जो स्टेट से अनाउंसमेंट हुआ असाद उमर्साब का उन्होंने का कि जी वो एक बहुत ही एहम मुलापात के लिए रवाना हुए हैं और उसके बाद जो है वो अगली सुबा साड़े ग्यारा बजे के करीब उन्होंने जो आके एक्स्प उन्हों के जो हमारी इतलाफ हैं के 6,000 के करीब लोगों हर डिस्टिक के लोग जो थे वो कहा गयाता कि लेके आएंगे और अगर 6,000 36 डिस्टिक्स में से लोग आ जाते या 34 डिस्टिक्स में से आ जाते तो जाहरे एक बड़ा नंबर बनता वो कही नज़र नहीं आ रहा है जो के जहां पर दूह फुर्वार करते हैं, वहां पर वो सारे लोकल इकते हो जाते हैं, और इतनी बड़ी तादाद कुह इस खान साफ को वैसे देखने के लिए भी आजाती है, जितनी बड़ी तादाद से वो गताद कर रहे होते हैं, तो एक तरह से उनकी पार्टी के बिबर के उपर जो है वो काफी ज्यादा इंडिस्टिप्लिन काम जो है वो लगा है या वो उस परा से और्गनाइज़ नहीं कर सकी है इस लॉंग मार्च को जिस तरह से करना चाहिए हमने हाली आई तारीख में देखा था बलकि वे खुद गई भी थी जब दिलावल खुटो कर रहे थे तो नसीब शायद आप भी गई थी और आपने देखा होगा कि वो लोग सिल से अपने लोग जो थे उनके साथ चले थे और वो तेका जगा खड़े होते थे वो टेंट लगाते थे रात पूर रहते थे और वहां पर ही उनका खाना वाना और सब होता सब वो चल पड़ते थे यही चीज हमें यहां पर नजर नहीं आई कि कोई लोग इमरान खान साथ के साथ लाहूर से निकले हो और वो साथ साथ चल रहे हो बलके ऐसा लग रहा है कि वो एक तरा से स्टॉप ओवर होता है और वहां पर खड़े होके लोग बात सुनते हैं और तो उसके बात बात वही पहल जाते हैं या उसी इलाके के लोग होते हैं जो आते हैं सुनके चले जाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि इमराम खान साथ की बात है जो पैगाम है वो लोग सुन रहे हैं लेकिन शायद उनके साथ चलने के लिए एक पार्टी की तंदीम जरूरी थी वहां पे उन्होंने का मुझे ये बड़ा अन्यूजियूल लगा के हर रोज पड़ाओ डालें उन्होंने ये लवज इस्तमाल किया बजाए के चलते रहना थोड़ी थोड़ी देर जाके रुकना तो उनका भी खयात है कि शायद मोमेंटम टूपता है क्या होता है बड़ आप इस पर इसा करना मिसाल के तौर करें कि दस जार लोग भी हो या पाँच जार लोग भी हो तो उनको किसी एक रात एक जगा ठहरा ना कोई छोटी बात बहुती तो लेहादा पार्टी ऐसा लग रहा है कि पार्टी इस से तोड़ गुरेजा है और इनका ख्याल यह है कि हम कहीं परेजी के बिलावर भुट्टो जब्दारी साथ लेके चले ते तो वो एक उसका अपना इंपक्त है लेकिन इमरान खान किसी इमरान खान ने अपना जो जो पूरे यानि कहीं कि जो निशाने पर जो चीज रखकी हुई है वो इसलामाबाद में लोग का इकठा होना है अब देखिए कने चेशी तरह से उन्हें अब जुमेह से यानि अब आइंकना शाहिब दर तीं दिन भाद याद दो दिन भाद माँ भाद कीजेगा नोशेरा से निकलें लोग फिर किशावर से निकलेंगे और देरा स्मौल खाने निकलेंगे और पिर हो सकता है लोह छिश्ट से कोई पहरीर स्कॉाइर वनी सिचुएशन नहीं पैदा हो रही या ऐसा नहीं है कि किसी परीशे से हकूमत को टॉपल करना है या ऐसी हकूमत है जो सदीयों से या सकाई दिहाईयों से चलती हा रही है पाकिस्टान एक फंक्शनल डिमोक्रिसी भी है तो हालात को किंट्रॉल में रखना है वो आ इमरान खान के लिए भी जाने पाएं को इस मामले मेरे से ही करना है और मेरा खाली है कि यह जो वो message दे रहे हैं बार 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 यस तरीके से आज भी विह ने कहा करा हूँ वहां पे करbey कर रहा हूँ जहां पे खुद हुआमत भी कर रही है तो इसका मतलब यह है कि कहीं बात चल पड़ी है और कल मुझी बर्मान शामी साथ ने जो इंट्रिव्यू किया चाधरी प्रोड़ी जलाई का तो उन्हों ने भी कहा कि बैट राओर जो मामलात है वो चल रहे हैं तो इस तरह बात आदे पड़े की तो पता चलेगा लेकिन मेरा खाला कि इस मरले पे सारे फरीच जो है वो खाभूशी से अंडर से कुछ और कर रहे हैं और बाहर किसी और तरह की और बाहर की अलाना आप देंड है यही बात देखने की है क्योंकि अपके बात है और जो नाजरین आपने दिन भार सुना है मुटलिफ अओ ait राफ से जो स्टेट्मेंट्स आजी हैं कोई किसी को बूट पॉलिश या तो कोई किसी को फित्ना तो कोई किसी को चोड़ किसी को गुच तो इस माहौल में कहां तक मजाकरा तागे बढ़ेंगे ब्रेक के बाद इस पर गफ्तू करता है estaดौन दास हैं वो किस तरह impact करेंगे आज सुबा से आपने सुना तीन चार मुख्तलिफ स्टेटमेंट साइट सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर साब ने क्या कहा बाचीत के हवाले से और उन्होंने तो ये बात कही कि सुनिए क्या कहते हैं अमरान खान साब के हवाले से मेरे जानने वाले हैं कोई महीना पहले मेरे पास अमरान न्याजी का पेगाम दे के आए तो मैंने उनका किस एशूस के उपर उनका जी दो इस एक आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट हम आपस में तैय कर लें और दूसरा अच्छा ये कहा प्राइम एंसर साब ने जरा जवाब सुनिएगा अमरान खान साब का कंटेनर्स मैं बूट पॉलिश करने वालों से बात नहीं करता मैं उन से बात कर रहा हूँ और की जिन को मिलने के लिए आप गाड़ी की डिकी के अंदर छुपके जाया करते थे जी ये जैसे हभीब अक्रम साब कह रहे थे कि इस्टैबलिश्मेंट से कोई बाचीत हो रही होगी शायद अब फवाज चौदी साब ने क्या कहा सुनिए कोई मीटिंग नहीं हो रही हमारा जो है वो तमाम मैंडिक आरफ अलवी साब के पास है यह नहीं के एक तरफ तो इम्रान खान साब ने कह दिया ना के मेरी शर्त यह है कि एलेक्शन फेर और फ्री होंगे इसी पर बात करेंगे दूसरी तरफ अगर यह आपका है बिलकुल क्लियर अबजेक्टिव तो फिर आरफ अलवी साब क्या लचक उसमें पैदा कर सकते हैं उनको जब वो कह रहे हैं अथारिटी दिये तो कहें कि अथारिटी दिये जी बिर्कुल बड़ी इंटरेसिंग बात है यही तरसीम लेकिन सवाल यह है कि अमराथ खान साब मुस्तकिल यह कहते रहे है और जब वो लॉंग मार्च लेके भी निकले कि वो किसी सूरत इलेक्शन की जो तारीख लिए बगहर रखना एतिजाज खत्म नहीं करेंगे या वो जो जी टी रोट का सफर है इसको इसकी मंदिल सिर्फ वर्टिफ आम इंतखाबात है और उनकी जल से जल उनकाद है एक तरफ यह पोजिशन है और दूसी तरफ हुकूम करने नवे दिन और वो देट अगर आप देते हैं तो उसके उपर हम बात करने को तयार है यानि अपने मुखररा मुद्ध के उपर इंतखाबात की बात से वो पीछे नहीं हट रहे आप इमरान साम साथ ने प्रेशर बिल्डप करना है और वो नेरेटिफ लेके आना है जिस उसके प्रेशर प्रेशर ने खियुद रहें दो महीने बेटे हैं लेकिन इंतखाबात का वो कह रहे हैं कि हम पहले नहीं देंगे अभी जो अल्वी साब ने ये बात कही और हमारे इस इंटव्यू में उन्हों ने यह बात करी थी कि वह यह जात हैं कि किसी तरीके से में तौाल सकता अत्राश कर अवानारे लिजित ला लिए है को है किन के था मांच को ते पर लॉज अर्डी साय कोältी या मैं तो लॉज्भर फोड़ जो इंचार का लो पर लॉजर को एकार तो मेरे क्याल है कि बहुत ही अंक्लियर जहर वाज़े जिन्दे के साथ इम्राम कान साथ ने लॉंग माच किया और उनको पता था कि हुकूमत अपनी बात से नहीं है कि उसके बावदूद उन्होंने इस लॉंग माच के जो है वो रिस्क लिया आप जाहर है कि वो एक ऐसी मेरा नहीं चाल से इंतखाबाद से वो मान जाते है उस वक तो उस पॉजिशन से अगर देखें तो हुकूमत अपनी जज़गा पे टिखी रहेगी और इम्रान खान साथ को अलबता अपनी पॉजिशन से पीछे हटना पड़ेगा और फेस सेविंग उनको चाहिए होगी वो फेस सेविंग क्या होती है क्या वो पार्लिमेंट में वाफिस आएंगे या फिर वो कहेंगे कि ठीक है आप एक आज देर महीना पीछे चले जाए जाएं तो इस तरह की जो सिटुएशन है वो तिलहाल आती लिखाई देती है कल को कुछ हो जाए सिटुएशन बदल जाए इ वो प्रेशन अपना बिड़ अप कर पाएं वो हुकूमत को निगोसिएशन की टेबल पर ले आएंगे चल की बात है जो आज तकी सूर्चहाल है उसके अंदर हुकूमत रखनी पोजिशन से हटी दिखाई नहीं देती हभी बद्रम साब दूसरी तरफ हम यह भी देख रहे ह और मतलब टेकिंग आसमा पॉइंट फॉरवर्ड के सब कह रहे हैं कि कोई गुफ्तगू नहीं होरी डिफेंस मनिस्टर साब ने का जी कोई बाचीत नहीं होरी येट येट यू हैव के प्राइम मिनस्टर ने एक कमिटी बनाई जिसमें अपने दो जीरक लोग डाले जिसमे साद रफीक साब डाले और अया सादिक साब डाले जिनका तजर्बा भी है डायलॉग में बाचीत में तो उसको आप किस तरीके से देखते हैं और एक तीसरी बात जो के आसमा भी जिसकी शीज विटनेस टू दिस के जहां हमारी मुलाकात एक जिगा हुई तो वहां बड़ी क्लियरली ये कहा गया कि अगर ये आपस में लड़ेंगे जितना ये लड़ेंगे सियास्टान और हकूमत उतना हम इनको मेज पे बटाएंगे के बात करें और आज डी जी आईस प्यार की भी आपने देखी होगी ट्वीट दिन में के हकूमत से ये रिक्वेस्ट की जा रही कि अपने खिलाफ चलने वाले किसी तहरीक अपने खिलाफ निकलने वाले किसी जनूर जल्से और उसके महरकीन से मुझारत ना करें उसके वज़ाए ये हैं कि जो कुछ भी देना होता है वो हुकूमत में देना होता है और जो कुछ भी मजबूरिया होती है इस तरह की सुरत नहीं था. सिर्फ इमरान खान उसके उपर इम्पान होता था कि हर रोज वो आया करेंगे. उस इमकान को सामने रखते हुए चीन के जो आपके जो हमारे दोस्त हैं जिन के साथ हमारा दावा है कि हमारी दोस्ती हमालिया से उंची और बहीर अरब से गहरी है. वहाँ उसके सदर की सुर्टालिय थी कि उसने अब आपके मुल्क में आने से इंकार कर दिया था और का था कि आप पहले ये मामलात अपने सेटल करें उसके बाद फिर मैं आपके पासा हूंगा और आज इमरान खान क्या 2014 की सिट्विशन से बेतर है या कम तर है अब इसका फैसा तो वक्त में करना है लेकिन अगर आप फर्ण करें ये तसवर भी कर लें कि ये 2014 वाली कैसियत है तो हकूमत अगले 10 महीमे में या 9 महीमे में क्या कर पाएगी अगर वो सीपेक को तेज करना है तो क्या सीपेक को तेज कर पाएगी आज वो बड़ा दावा कर रहे थे आज वजीर आजम की सल्मान जो है वजीर आजम और वली आहद सौदी अरब के वो पाकिसना तश्रीव लाएंगे बिसमला लेकिन क्या ऐसी किसी सूरते हाल में वो तश्रीव लाएंगे बात यह है कि हुकूमत की अपनी मजबूरियां होती है हुकूमत की अपनी लिमिट्स होती है जिनके अंदर उसे रहना है तो इस पर्टिकल केस में भी हुकूमत को अल्टिमिट्ली मजबूरियां की तरफ जाना पड़ेगा वो आज उनका पॉलिटिकल वो जाहर एक पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्टम की बिस पार्टी है ये सारी पार्टियां जो है वो अपने अपना हलका इंतखाब रखती है तो लहाज़ा उन्होंने एक मौकिस मौक जार करना है जो सियासी तोर पर आएंदर उनके लेक्शन में मददगार और मौदित थाबित होगा और दूसरा बाहराल हकूमत के तौर पे जिवेदारी भी उनकी लेनी है क्या मौना फदुर्जमान से मदाकराट नहीं हुए थे तो आप कहरें कि अल्टिमेटली के हकूमत की मजबूरी है करने पड़ेंगे मदाकराट आज नहीं तो कल क्योंके जरूरत इनको है मदाकराट की ब्रेक लेते हैं नादरीन और इस गुफ्तगो को जारी रखते हैं स्टे विड उस वेल्कम बैक नादरीन सलीम उखारी सब ये जरा फरमाईएगा के जो हमारे दोनों बाकी पैनलिस हैं ख्याल है कि अब जैसे ये कह रहे थे हभी वकरम साब के जी ये हकूमत को फाइनली इटल हैफ टू ओपन अप डायलोग क्योंके जरूरत तो हकूमत की होती है आखिर में मजबूरी उसकी हो जाती है क्योंके जाहर है जब स्टैंड स्टिल पे चीज़े आ जाएं तो फिर आपोजेशन तो बेसिकली उसके तो फ्री वीलिंग सीन है उस पे कोई जमेदारियां तो नहीं है सब का सब निजाम चलाने का तो मामला हकूमत का होता है तो क्या आप देखते हैं कि हकूमत किस पॉइंट पे क्या फ्लेक्सिबिलिटी शो करने वाली है या बिलकुल नहीं देखें लिसीम सुर्तियाल ये है कि एक शख्स जिसके साथ इस्वत अवाम है जो इस्वत अवाम में बहुत पॉपुलर है वो कहता है मैंने इन चोरों डाकूं से बात ही नहीं करनी है तो एक कौन सी ने को सीशन का खाब देख रहे है मुझे तो ये बात समझ में नहीं आती वो कहता है मैंने इन से बात ही नहीं करनी जहां तक हकोमत का तालग है वो तो नॉमन रुपनी कमेटी बना के बैठे हुए है क्या ये जनाब आप हमसे बात्चीत करिये वो कहते है पहले एलेक्शन का इलान करने आप तो ये जो सूरत्याल है ये वो normal सूरत्याल नहीं रही जहां opposition और हकोमत के बीच tug of war चल रही होती है किसी को कुछ given करना होता है किसी को कुछ back foot पे जाना होता है ये वो सूरत्याल नहीं है Ibrahim Khan Saafよは वो इन फरहों दाकूों से सब्चाहरात कर ले एक फर है वो एक्षबरीशमिहरे डाकू rijट करे लाग डाकू के ये थोड़ी लाग माच कर रहें वो एक्षबरीशमिहरे सचाहरे के इस्टवरिशम्न अपना इंपॉजिएशन बदले वो आफ इस्टेशिमेंट से कह रहा है कि मेरे लिए यह कर दे रहा है बात्चीज का तो उनों कभी ना मिन नहीं लिया पता नहीं क्यों बैठ के यहां बात्चीज के लिए महाल बना रहे हैं यह किसको नहीं पता हम में से नहीं बुखावी साब यह बात ठीक है आपकी के वो नहीं चाहते हैं सुबह रात को मिलते हैं सुबह कोई लाज़ को रही है किसी के पास उस लाड़ले की मर्जी का एंवाइनमेंट क्रियेट नहीं हो सकता उनको अलेक्शन किमिशन अपनी मर्जी का चाहिए उन्होंने चीफ अफ़ामी स्टाफ की अपॉइंटमेंट में मुशाफरत करनी है बही यह कैसे होगा पीडियम ने अपने इलामिये में दोनों सुरतेहाल के ओपर अपना मौकफ जो हावाज़ कर दिया है जो दो झाले ने नसीम आइज बिलीव कि इस ताइम आप फूट नाइधर शुट ने तो यह तो महौल अभी मजाकरात वाला तो बनी नहीं रहा है खान साथ निकले हैं लहौर से लेकर उनका ख्याल यह है कि इनसानी सरों का सबंदर निकलेगा यही बात उनको उनके साथियों ने यकीन दहानी कराई हुए कि निकलेगा लेकिन वो चुके लहौर से आगाज मैंने पहले भी कहा था मैं अपनी बात दोर आ रहा हूं शायद कि वो जो तवक्को थी कि बस सड़कें गलियां कूचे भर जाएंगे फिर कि वो नहीं हुआ है discutति अगलेगा हुए आपी कि बात को आगे लेकर चलते हैं कि वो डिक्टेट कर वाने निकले हैं और अगर पिंडी आते हैं ृस्लामबाद आते हैं तो जो हम सुन रहे हैं के लोगों से कि जी क्राउड तो आने हैं फ्रॉम के पी के और एजे के वगारा और ये देख ली जगा के क्राउड आ गए तो उसके बाद हकूमत के पास क्या आप्शन क्या है बिल्कुल यकीनी तोर पे जब काफले चलके आएंगे अजाद किश्मीर से आएंगे गिल कि तुर्टिस्तान से आएंगे के पिके से आएंगे क्राउड तो बनेगा लेकिन अगर तो क्राउड ने बनके स्वीम कोर्ट की मर्जी के मताबक F9 बैट के पार्क में धरना देना है जिसे अंगे का मर्जी ने law and order के मताबक उनने सुर्टेहाल को रखना है बिगरने नहीं देना है तो किसी को कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है कोई तंग नहीं करेगा उनको लेकिन वो जाके वहां सिर्फ बैटने के लिए नहीं जा रहे है नहीं बिलकुल नहीं आगे चलेगी तो that is where the problem is कि वहां पर गौर्मेंट अपनी डिश्ट करने पर तुली हुई है स्टैब्लिश्मिंट उसके साथ मिली हुई है किसी ने उनको वह धमा चौकडी नहीं मचाने देनी वहां पर जो पिछली दमा मच्ची थी यह बिलकुल वाज़े तौर पर बता दिया गया है और समझ भी कि शायद आ रहा है तो मजाकरा दिनोंने नहीं करने आके धमा चौकडी नहीं मिचाने देनी तो फिर जाएंगे कहां पिर कॉल आफ होगा आपको याद होना चाहिए ना वह एक सो चौपिस दिद्गा जो दरना फरा वो अल्टीमेट लिए अगर वो खुदा बदकिसमत वा जिसके लिए अली अमीन गंडापुर साब असला जमा कर रहे हैं पिंडी इसलाहबाद के बार्डर के उपर जो हमने अभी आडियो लीक सुनी है तो वो मरहला जो है जब आएगा तो फिर वहां पर उनको जो हकूमत की रिट की फोर्सिज हैं उनका सामना करना पड़ेगा र अपने अंदास से कहते हैं कि जथे आएंगे रिकाबस हो जाएंगे तो बस फिर हर तीसरे महीने नया जथा आएगा नसीम जारा मैं आपको याद कराना चाहता हूँ चंद महीनों पहले की बात है बहुत ज्यादा पुरानी बात नहीं है जी जी बिलकुल टी एल पी आप कादरी के जनाज़े से शुरू हो जाएं और इस वड़ टी रोड तक आजए तो आप देखिए फिर ये जथे तो हर तीसरे दिन आएंगे तीन महीने कौन इंजार करेगा तो जिसकी लाटी उसकी बहांस होगी जिसके पास ज्यादा मुचला लोग है जिसके पास ज्या आप कह रहें कि आप इनको जमूरी बना रहे हैं हमारा तो हम तो जाहर एक कहेंगे जो हमें समझ आती है जो सबसे बेतर तरीका है आगे बढ़ने का वो तो बात चीत है बटा इनका पॉइंट तो बिलकुल बड़ा क्लियर और वैलिड है हभीव वक्रम साब के ये इमरान ख पावर है आप उनसे जिनके पास आप चुप चुप के जाते हैं तो इसका मकसद ये हुआ कि इमरान खान साब क्लियरली कह रहे हैं वो इस्टैबलिश्मेंट को इंगेज करेंगे तो यॉर फाइनल कुए कॉमेंट हभीव अक्रम साब अन दिस वेरी कुए एक तो यह है कि इमरान खान साब को इस गैर जब होरी मतालबा करें लेकशन और रेकशन तो दुनिया में कहीं भी मांगना कोई जर्म नहीं होता दूसी बात यह है कि क्या दुनिया में पाकिस्तान वाहिद मुल्क होगा जहां पे असमली अपनी मुदत पूरी करने से कुछ अर्शा पहले टूर जाए और अलेक्शन हो जाए पारलिमानी तारीख भरी पड़ी है ऐसी असमली ओसे जो अपनी मुदत पूरी करने से पहले टूर के यह दूर अलेक्शन हो गया पारलिमानी तारीख का यह कोई अन होना वाकिया नहीं है तीसरी बात यह है कि अगर वो स्यासी हुकूमत से मजाकरात नहीं कर रहे या बजाहर नहीं कर रहे तो क्या वो वाहिद आजमी है जिरोंने पाकिस्तान में ऐसी बात किया क्या इससे पहले अभी कुछ अच्छा पहले भी जिसकी खुद मेरे अस्ताज मुकर्म ने बुखारी शाब ने बिशाल दी कि वजीराबाद में जो धरना था वो कहा तो उठा था तो बात यह है पाकि पाकिस्तान की तारीख में एक गहर मामूली वाकिया अदम इत्माद की मन्जूरी का है और आप देख लीजिए कि वो लेकिन वो कॉंसिटूशनल तो है ना जी जो इंग्लेंड में हुआ वो कॉंसिटूशनल था वहां पे पार्लिमान की सबसे बड़ी पार्टी का क्राइस है और अब तक नहीं संबल पा रहा है उसके बात आप ने क्या इंडिया में पार्जिमानी क्राइसिस नी देख एं और उसका नतीछा क्या होता रहा है हमेशा एलेक्शन होता है यहां पे आलेक्शन मांगना कैसे गुना हो गया नहीं ठीक है बिलकुल आपका पॉइंट इस वेल टेकन आप कहरें गुना तो नहीं बिलकुल हम भी कहरें गुना नहीं लेकिन हम ये देख रहे हैं किसके पास ज्यादा पावर है किसके पास क्या लीवर्जिस आफ पावर हैं लेवरिजिस क्या हैं और कौन तयार होगा बुल पूर हो जाएगी early elections के लिए वो देख देखा जाएगा फिल वक्त जैसे सब कह रहे हैं के हकूमत तयार नहीं है establishment कहरी जी हम तो neutral है हम हकूमत को किसी तरफ धका नहीं देंगे तो let's see what happens हमाई तर से इतना ही खुदा आफिस पाकिस्तान जिंदा बात